आम का उत्पादन बिहार राज्य में काफ़ी मात्रा में होता है। ये शुरू से लेके अंत तक काफ़ी इसमें नुकसान हो जाता है। लगभग 30 से 40 परसेंट आम का नुकसान हो जाता है। इसके हम लोग मूल्य संवर्धन करके कुछ उत्पाद बना के हम इसको काफ़ी हद तक इस हानि को बचा सकते हैं। देखिए, जो आम है टिकोला आता है शुरू में, गिरने लगता है, हम टिकोला का भी उपयोग कर सकते हैं। टिकोला उपयोग करने के लिए हम टिकोला का अचार, टिकोला का आम सुखाकर आमचूर, ये सब बना सकते हैं। यदि आंधी तूफान में आम गिर जाता है, उसके फटे हुए को भी हम लोग रस निकाल सकते हैं। इस समय हमारे पास प्रौढ़ आम है और हम इसका रस निकाल के और आपको आम का स्क्वैश बनाने के लिए बताएंगे। वैसे इसके आम की, कच्चे आम की जेली बना सकते हैं, पके आम का स्क्वैश बना सकते हैं, पके आम का जैम बना सकते हैं और फटे आम से रस रख सकते हैं, उसका आमचूर बना सकते हैं। ये सब विभिन्न पदार्थ बना के हम इसके नुकसान को कम कर सकते हैं। आज आपको हम आम से स्क्वैश कैसे बनाएं, कच्चे आम से, वो बताने जा रहे हैं। सबसे पहले हम कच्चा आम लेते हैं। कच्चा आम कोई भी रहे, वैसे यदि पल्पी रहे बड़ा वाला साइज का तो वो अच्छा रहता है। वैसे किसी भी आम का स्क्वैश बना बना सकते हैं। ये हमारा आम है और हम इसको पहले पानी से धो लेंगे, उसके बाद इसको हमको छीलना है। ऐसे करके ये हम इसका छिलका हटा लेंगे। ध्यान ये रहे कि इसके उपयोग करने वाले यंत्र चाकू स्टेनलेस स्टील का होना चाहिए और जो भी बर्तन यूज करें या तो एल्युमिनियम के रहें या स्टेनलेस स्टील के। इसमें लोहा लोहा का कोई भी यंत्र उपयोग नहीं करना चाहिए।